डिफ्रेंशल क्या है भाग काम पैसे करता है उप्योग इस विशे में हम डिफ्रेंशल के बारे में समझेंगे तैसे डिफ्रेंशल क्या है पैसे वर्क करता है और इसका उप्योग कहा कहा किया जाता है सबसे पहले हम आसान शब्दों में डिफ्रेंशल क्या है समझते हैं डि साथ अब विश्म समभव है जब वहिकर राइंग स्ट्रेट हो लिफ्रेंशन सिस्टम एक बहुत महाधवा पूर्न खोज्ट है आटो मईंडेश्ट्रिज के रुद्धी में मतलब जब कि किसी automobile की driving state होती है तब differential दोनों rear wheels को एक आसन एक समान ड़की पर rotate होने के अनुमति देता है इसके अलावा जब भी किसी automobile के दोनों rear wheels टर्न देते है तब एक differential दोनों rear wheels को अलग-अलग speed पर rotate करता है मतब differential की मदद से हम automobile के rear wheel speed को बदल भी सकते है और समान भी परग सकते है यहाँ निरबर करता है कि हमारे driving किस प्रकार की है यहाँ differential दोनों प्रकार की driving पर काम करता है जैसे straight driving हो या turning driving हो differential vehicle turning में बहुत बड़ा रोल में बाता है rear wheel को अलग-अलग अलग अथी पर rotate कराने में और जैसा कि हम सब जानते हैं कि किसी भी vehicle के turning बिना sleeping के अभी संभाव है जब vehicle के दुनों rear wheel अलग-अलग अलग अथी पर rotate करें अगर ऐसा नहीं होता है तब हमारी vehicle turning में sleeping होने की संभावना बहुत ज्यादा होती है जैसा कि हम जानते हैं कि engine power produce करता है और ये power propeller shaft की मज़द से या propeller shaft के जरिये rear wheel में आती है rear wheel में दो wheels होते हैं left और right और ये दोनो wheel rear axle से जुड़ा रहता है और automobile differential भी rear axle पर ही लगा होता है अब हम समझेंगे कि differential पैसे work करता है और इसकी working process क्या होती है differential के भाग wheels, drive shaft, solid shaft, ring gear, pinion gear, spider gear, differential cage, side gear differential working process में wheels को power propeller होती है engine से drive shaft की मज़द से और फिर ये power wheels को rotate कराने में मजद कर दी है जब कि wheels power propeller करते हैं engine से तब automobile में लगे differential इन wheels को अलग अलग आरपियम पर turn करने में मजद करता है हमेशा ये देखा गया है कि जब भी vehicle turn लेता है उसमें लगे दो rear wheel में से एक wheel ज़्यादा distance travel करता है दूसरे wheel की तुलना में इसका मतलब है कि जो wheel ज़्यादा distance travel करता है वो ज़्यादा speed पर भी घुमता है दोनो rear wheel एक solid शाफ से जुड़े रहते हैं और जब turning होती है तब sleeping condition आती है ऐसे में solid शाफ पर लगा differential system अपना कारे करता है दोनों wheel को अलग अलग आरपियम पर rotate कराने और vehicle को sleeping condition से बचाता है टर्निंग के दवराम differential में gear कैसे काम करते है इसमें engine से power को ring gear तक पहुंचाता है पेनियन gear के माध्यम से spider gear एक बहुत मदवपूरन रूल निबाता है differential में इसमें ring gear spider gear से जुड़ा रहता है और spider gear दो तरह के protection को निबाता है spider gear एक rotation ring gear के साथ में करता है और दुसरा अपनी ही axis पर rotate होता है यह spider gear measured होते हैं दूस side gear से ऐसे में जो power flow होती है एंजिन से वो पिनियन से जोनों left और right wheel इसमें पहुचाती है differential के अलग-अलग cases को समझेंगे पहला case जब वहेकल straight move करता है इस case में spider gear ring gear के साथ में rotate करता है पर यहां spider gear अपनी ही axis पर rotate नहीं करता इसके बाद यहां spider gear धक्का लगाएगा और side gear को मोट देगा इसके बाद यहां दोनों gear spider gear और side gear एक समान speed से turn करने लगते है इस case में spider side gear मिलकर एक solid unit assembly तयार करते है और यहां एक single solid unit की तरव भी move करते है अब हम दूसरे case को समझेंगे कि इसमें gear कैसे काम करते है दूसरा case इस case में हम समझेंगे कि vehicle right turn कैसे लेता है gear की मज़त से इसमें spider gear एक महत्वपूर्ण रूल निबाता है spider gear ring gear के साथ साथ अपनी भी axis पर rotate करता है जिससे spider gear एक combined rotation बनाता है और इस combined rotation का effect side gear पर पड़ता है इसमें सही तरह से measure side gear की peripheral velocity समान होती है spider gear की peripheral velocity के जब spider gear spinning और साथ के साथ rotate भी कर रहा हो तब spider gear की left side की peripheral velocity बराबर होती है spinning और rotational velocity के जोड़ के इसका मतलब है कि जब भी हम spinning और rotational velocity को जोड़ देंगे तब हमको spider gear की left side की peripheral velocity मिल जाएगी और जब हम spinning और rotational velocity को घटा देंगे तब हमको spider gear की right side की peripheral velocity मिलेंगी और इसमें left side के gear की side ज़्यादा होती है राइड side के gear की सुलना में इसी तरह differential manage करता है left और राइड विल को अलग-अलग speed पर turn कराने में तिसरे case में हम समझेंगे कि vehicle left turn का इसे लेते है gear की मज़स्ते तिसरा case इसमें spider gear विपरिज दिशा में spin करता है heavy load vehicles में हम एक और spider gear को जोड़ देते है differential system में इससे फिर हमको एक बहुत अच्छा arrangement मिलता है और gear का differential में differential का उप्योग अब हम differential के उप्योग के बारे में समझेंगे कि differential का उप्योग कहा कहा किया जाता है differential pinion ring gear assembly में speed कम करने का काम भी करता है जिसे से हमको ज़्यादा torque मिलता है differential का बहुत ज़्यादा उप्योग कार्फ में किया जाता है differential से हमको vehicle की अच्छी efficiency मिलती है क्योंकि इस system में energy का loss कम होता है